हेलो दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल पर बहुत श्रागते तो आज इस वीडियो में हम लेकर आए हैं हिंदू लड़कों के लिए पी लेटर से बहुत ही यूनिक और काफी स्मार से नम और इन आमों के आर्थी भी बताने वाले हैं तो इसके लिए आप हमार वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप उमारे चैनल को लाल ओले बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लिजिए तो चलिए फिर हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं पहला नम्में आपकी बेटी के लिए प्लेटर का बहुत ही छोटा और काफी स्मार्ट सा नाम ल पारूल एंड पारूल नेंकी मिनिंग होती है ब्यूटिफुल तो पारूल नम आपकी बेटी के लिए प्लेटर का बहुत ही स्वीड सा नाम रहेगा अगला नाम है पिया एंड पिया नेंकी मिनिंग होती है बिलवड तो पिया नम आपकी बेटी के लिए बहुत ही छोटा और काफी इजी सा नाम रहेगा, तो आप चाहें तो आप अपनी बेटी को पीया नाम देशकते हैं अगला नाम है परीधी, और परीधी निमकी मेनिंग होती है रेल्म तो परीदी नाम पीलेटर का बहुत ही यूनिक सा नाम है तो यह नाम आपकी बीटी के लिए ठीक रहेगा Next is पूर्वी और पूर्वी मिन्स होता है पूरख की दिशा तो पूर्वी नाम आपकी बीटी के लिए बहुत ही लखी सा नाम रहेगा अगला नाम है पार्थवी और पार्थवी निमकी मिन्स होती है गोड़े सीता तो अगर आप अपनी बीटी का नाम मा सीता के नाम पर पीलेटर का बहुत ही पॉपलर सा नाम रखना चाहते हैं तो आप उसे पार्थवी नाम दे सकते हैं अगला नम मैं आपकी बेबी डोल के लिए लेकर आएं हूँ पूजिता और पूजिता निम की मीनिंग होती है वर्शिप तो पूजिता नम आपकी बेटी के लिए पी लेटर का बहुत ही बेटर सा नाम रहेगा नेक्स्ट इस पंखुडी और पंखुडी निम की मीनिंग होती है पेटल तो पंखुडी नम आप अपनी बेटी के लिए चाहे तो ट्राइ कर सकते हैं क्योंकि पंखुडी नम पी लेटर का बहुत ही प्यारा सा नाम है अगला नम मैं आपकी बेटी के लिए लेकर आए हूँ प्रियानी और प्रियानी निम की मीनिंग होती है लब्डवन तो प्रियानी नम का अर्थ बहुत ही स्वीट है तो आप अपनी बेटी को प्रियानी नाम देशकते हैं नेक्स्ट ब्युटिफुल नम इस प्रांजल अन प्रांजल निम की मीनिंग होती है और प्रांजल नम का इंदी में अर्थ होता है रिमानधार तो प्रांजल नम आपकी बेटी के लिए बोत सही नाम रहेका अगला नम बहुत ही सुन्दर सा नामे प्यूशा और प्यूशा निमकी मिनिंग होती है अमरेत तो प्यूशा नम आपकी बेटी के लिए प्लेटर का बहुत ही मौडल सा नाम रहेगा नेक्स्ट निम इस प्राकृती और प्राकृती निमकी मिनिंग होती है नेचर तो प्राकृती नाम बोलने में बहुत ही प्यारा और काफी क्योट सा नाम है तो यह नाम आपकी बीटी के लिए ठीक रहेगा अगला नाम है प्रशूना और प्रशूना नेम की मीनिंग होती है जियर्फुल तो प्रशूना नाम आपकी बीटी के लिए ठीक रहेगा Next name is Pratichah, and Pratichah name की meaning होती है, Waiting for Something तो Pratichah नाम आप अपनी बेटी को दे शकते हैं अगला नाम पी लेटर को बहुत ही छोटा सा नाम है Pushty, and Pushty name की meaning होती है Pink तो Pushty नाम आपकी बेटी के लिए ठीक रहेगा नेक्स नीम इस पंकिता और पंकिता निम की मीनिंग होती है लाइन तो पंकिता नम नाश्टों में पिल लेटर का बहुत ही यूनिक सा नाम है तो आप चाहे तो आप अपनी बेटी को पंकिता नाम दे शकते हैं अगला नाम में आपकी ब्यूटिफुल डॉल के लिए लेकर आई हूँ पर्निती और पर्निती निम की मीनिंग होती है ब्यूटिफुल बर्ड तो पर्निती नाम आप अपनी बीटी को दे शकते हैं Next is Presti and Presti name की meaning होती है Ray of Light तो Presti नाम आपकी बीटी के लिए Pilitra का बहुत ही छोटा और कापी लखी सा नाम हेगा अगला नाम बहुत ही प्यारा सा नाम है Pavi and Pavi name की meaning होती है Pure और Pavi नाम का हिंदी में अर्ठ होता है सुद्ध तो पवी नाम आपकी बेटी के लिए ठीक रहेगा अगला नाम है प्रिशा और प्रिशा निम की मेनिंग होती है बिलवड तो प्रिशा नाम आप अपनी बेटी को चाहें तो देशकते हैं तो दोस्तों मैं आसाने पूर विश्वास करती हूँ कि आज की वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी और आपने हमारे वीडियो को एक प्यारा सा लाइक भी कर दिया होगा और अगर आपने वीडियो को लाइक कर दिया है तो प्लीज आप हमारे चैनल को लाल वाले बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर लिजिए और पास में वेल आकन पर प्रस करके आल पर सेलेट कर लिजिए ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आप उसे मिस ना कर सकें तो में अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब टेक कियर